हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? I hope सब लोग सही से होंगे। और आज हम लोग Number System की अचीवर सीरीज के कुछ ऐसे क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं जो थोड़े कंफ्यूजिंग टाइप के होते हैं, अक्सर ये स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करते हैं और आपको देखना है कि आप इन्हें कितनी जल्दी कर पाते हैं, क्या आपका रिस्पॉन्स टाइम है। और इस वीडियो को हम लोग शूट कर रहे हैं लगातार तीसरी बार, तो I hope शायद थोड़ा वीडियो अपना आज का लेट भी हो जाए। टाइम पे आता तो बहुत अच्छी चीज़ है, अगर टाइम पे आ गए ना तो इसका मतलब लाइट ने मेरे साथ दिक्कत नहीं करी, नेट ने भी मेरा साथ दे दिया और मैंने थोड़ा फास्ट काम भी कर दिया, because आधे घंटे का वीडियो होता है और मेरे पास अपलोड करने के लिए केवल 45 सेकंड्स है, 45 मिनट्स है, इंक्लूडिंग शूटिंग और सब कुछ, सब कुछ बनाना। तो I think यार टाइम पे मिले तो थोड़ा जल्दी इस चीज़ को स्टार्ट करेंगे, है ना। पता नहीं क्या वो पहले लाइट ने गड़बड़ करा, मैंने वीडियो दोबारा बनाया, दोबारा पूरा वीडियो बना लिया, उसके बाद सिस्टम बंद हो गया, वापस से रिज्यूम वहीं से हो गया। मुझे लगा शायद वापस से स्टार्ट हो गया हो, बट हुआ नहीं। डिस्क्रिप्शन आप लोगों के सामने है, सब लोग जानते हैं, उसको कुछ भी डिस्कस नहीं करना है। ये भी जानते हो कैसे पढ़ना है, हर वीडियो में पढ़ाता रहता हूँ। स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन से, तुम लोग सॉल्व करो, ठीक है, निकालो इसका आंसर क्या होगा। इवन यार दोबारा मैंने वीडियो बनाया पूरा, उसी पे कंटिन्यू किया, बट फाइनली कुछ भी नहीं मिला। और अब इसको थोड़ा सा जल्दी बनाना है ताकि हम चीज़ों को कर भी पाएँ, टाइम पे भी कर पाएँ और आप अच्छे चीज़ों को समझ भी पाएँ। शायद आपको वीडियो भी टाइम पर मिल ही जाए, अदरवाइज़ 15-20 मिनट लेट हो सकता है, या हो सकता है 7 का वीडियो आपको 7:30, 7:30 पे मिले, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, if the sum of the digits of any integer lying between 100 and 1000 is subtracted from the number. कोई एक नंबर है जो 100 से 1000 के बीच लाई करता है, सो यहाँ पर 100 नहीं इंक्लूड होगा, 1000 नहीं इंक्लूड होगा, इसके बीच के सारे के सारे नंबर होंगे 101 से लेकर 999, फ्रॉम 101 टू 999, सारे डिजिट्स होंगे यहाँ पे, सारे नंबर्स होंगे, सॉरी डिजिट्स नहीं, सारे नंबर्स होंगे, किसी को भी आप ले सकते हैं। तो मुझसे कहा गया कोई भी एक नंबर ले लीजिए इस रेंज पे, मैंने नंबर ले लिया एक्स वाई जेड, ठीक है। अच्छा, कहते हैं इसके डिजिट्स के सम को अगर इस नंबर से सब्ट्रैक्ट कर दें तो जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट हमेशा किससे डिविजिबल होगा। अच्छा एक बात बताओ, अगर हम डिजिट्स के सम को किसी नंबर से सब्ट्रैक्ट यहाँ पर करते हैं तो सबसे पहले इस नंबर का एक्चुअल फॉर्म क्या होगा? ये एक्स वाई जेड तो होगा नहीं ना, ये यूनिट प्लेस पे है जेड, वाई है टेंस पे और एक्स है हंड्रेड प्लेस पे। तो मैं इसको ये लिख सकता हूँ ना कि ये एक्चुअल लिखा हुआ है hundred x plus ten Y plus Z into one. तो देखो क्या है, यूनिट प्लेस पे 1 से मल्टीप्लाई, टेंस प्लेस पे 10 से और जेड, अ, यूनिट, अ, हंड्रेड प्लेस पे 100 से मल्टीप्लाई, ऐसा ही होगा। अच्छा, अगर मैं बात करता हूँ सम ऑफ डिजिट्स की, डिजिट्स का सम क्या होगा, तो जो नंबर एक्स वाई जेड है इसके डिजिट्स का सम क्या होगा? ऑब्वियस सी बात हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, x plus Y plus Z. अब क्वेश्चन ने कहा है इसी सम को ओरिजिनल नंबर में से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो भाई सब्ट्रैक्ट करोगे तो रिक्वायर्ड नंबर आपके पास क्या मिलने वाला है? आप कहेंगे सर इसमें से डिजिट्स का sum X Y Z subtract करिए, दोनों पो-, सारे के सारे पॉजिटिव थे बट सब्ट्रैक्ट करने पर सब निगेटिव हो जाएंगे, और सब्ट्रैक्ट करते ही क्या होगा, इस तरीके से बन जाएगा, ये जेड से जेड कैंसिल आउट हो गया। इधर देखो क्या बनेगा, 99x बचेगा और प्लस ये कितना हो जाएगा, सॉरी 999x बचेगा। अरे इतना नहीं, सही है सही है सही है। प्लस क्या हो जाएगा, 9y हो जाएगा। पता नहीं क्या हो रहा है आज, इतना गड़बड़ किया ना, दिमाग बेचने बिल्कुल पंचर कर दिया है। इसके पहले सारे काम कर रहा था और इसके बाद अब ये, तो देखो क्या हो जाएगा, 9 यहाँ से कॉमन हो सकता है, तो क्या ये 11x प्लस वाई बच जाता है। अब कई लोगों ने इसका आंसर पहले ही मार दिया, उनको पता होगा सर ऑप्शन 3 आने वाला है, जिन्होंने इस टाइप के क्वेश्चंस करे हुए हैं, बट जिन्होंने नहीं करे हैं वो समझ ले इस चीज़ को। यहाँ पर 9 अगर दिखाई दे रहा है तो ये बात तो श्योर है कि 9 से तो सही बन गया, ये हमेशा 9 दिखाई देगा ऐसे किसी भी क्वेश्चन पे, आप कोई भी नंबर लेकर देख लें। 5 क्यों नहीं लेंगे, बिकॉज 5 के लिए मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा है कि 5 से बने। अगर बनेगा भी तो वो जरूरी नहीं हर जगह पे वैलिड हो, बिकॉज एक जगह पे नहीं हो रहा तो दूसरी जगह पे भी होने की उम्मीद नहीं है, कहीं पर कुछ भी बन सकता है ना। ये जो वैल्यू है ये वैल्यू कुछ भी बन सकती है, ये वेरिएबल है आपकी। अच्छा 2 भी उम्मीद नहीं है, 6 की भी उम्मीद नहीं है, क्योंकि मुझे चाहिए ऑलवेज, क्या लिखा है ऑलवेज, और ऑलवेज के लिए मैं यहाँ से केवल एक चीज़ बोल सकता हूँ 9। बाकी हो सकता है किसी एक नंबर के केस में किसी से डिविजिबल हो, दूसरे पे डिविजिबल ना हो, तो हम उनकी बात नहीं करेंगे, जो श्योर है हम उनकी बात करेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है सभी को? क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है किसी को? चलो ठीक है, अगर बात क्लियर समझ में आ रही है, सभी को अच्छे से समझ में आ चुकी है, तो भाई बढ़ते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन पे। ये देखो यहाँ बोला if a number is divisible by both 12 and 13, इसका आंसर सभी को पता होना चाहिए, बहुत ही एक इजी टाइप का क्वेश्चन है। If a number is divisible by both 11 and 13, अगर कोई एक नंबर है जो 11 और 13 इन दोनों से डिविजिबल है, 11 से भी डिविजिबल है और 13 से भी डिविजिबल है, then it must necessarily be divisible by, तो ये नंबर किससे डिविजिबल जरूर होना चाहिए। ऑप्शन आर गिवन है 11 प्लस 13, 13 माइनस 11, 11 इंटू 13 और एक ऑप्शन है छुपा हुआ है 429। तो जिनको पता है वो डायरेक्टली बोलेंगे सर इसका आंसर 3 होगा, 11 इंटू 13। कैसे भाई, एक चीज होती है कि मान लो कोई दो नंबर हैं ए और बी, ये तो कोई नंबर ए और बी अलग अलग हैं, which divide a particular number, which divide a particular number, कोई भी नंबर ले लेते हैं, एन ले लेते हैं, तो आप ये बोल सकते हैं कि अगर ये दोनों अलग अलग डिवाइड करते हैं देन ए इंटू बी जो होगा ये भी क्या होगा, राइटिंग यहाँ मत देखना यार, अच्छी नहीं बन रही है, ठीक है, मैं थोड़ा ज़्यादा ही जल्दी लिख रहा हूँ, विल ऑल्सो डिवाइड एन, ठीक है, समझ गए बात को, इतना ध्यान रख लो। बाकी ए प्लस बी के लिए या ए माइनस बी के लिए या डिविजिबिलिटी ऐसा कोई रूल नहीं होता, ए इंटू बी के लिए रूल होता है, ये आपको पता होना चाहिए, सभी को पता होना चाहिए। क्लियर है बात, समझ गए? दो क्वेश्चन कंप्लीट, तीसरे पे चलें। आई होप थोड़ा समझ पा रहे यार, थोड़ा सा जल्दी चलेंगे यहाँ पर, ठीक है, रीजन आपको पता है। तो देखो both the end digit of a 99 digit number, अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज होते हैं। Both the end digit of a 99 digit number N are 2, एक 99 डिजिट का नंबर एन है, मीन जैसे दो डिजिट का नंबर 11 है, 22 है, 33 है, ऐसे ही 99 डिजिट का नंबर मतलब क्या है, उसके अंदर 99 डिजिट्स होंगे, सब कुछ काउंट करने पे 99 आएगा, समझ गए ना भाई। 99 नंबर नहीं है, 99 डिजिट का नंबर है जिसको रिप्रेजेंट किया है एन से। अच्छा, इस पे बोला गया है both the end digits are 2, तो आपको पता है कोई भी नंबर ले लो उसके दो एंड तो होंगे, एक राइट एंड और एक लेफ्ट एंड। तो कहते हैं इन दोनों जगहों पर दो रखा हुआ है, बाकी की कोई इंफॉर्मेशन नहीं है।
कहते हैं वो जो नंबर एन है वो 11 से डिविजिबल भी है। चलो भाई ये भी बोल दिया कि नंबर जो है वो 11 से यहाँ पर डिविजिबल भी है। चलो अब 11 का डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए, डिविजिबिलिटी बहुत पड़ी हम लोगों ने यहाँ पर। तो कह रहे हैं मिडिल डिजिट्स क्या होंगे। अच्छा मिडिल डिजिट कुछ ना कुछ होंगे, आपको यहाँ कोई ना कोई नंबर मानना पड़ेगा बिकॉज 99 डिजिट के नंबर को तो आप करने से रहे। आप दिमाग लगाओगे तो समझ जाओगे कि हाँ यही चीज़ बनने वाली है यहाँ पर, बट आपको कुछ ना कुछ मानना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर तीन डिजिट का नंबर बना सकता हूँ तो बीच में कोई एक डिजिट होगा। मैं पाँच डिजिट का नंबर बना सकता हूँ तो बीच में कितने होंगे, तीन डिजिट होंगे। मैं सात का बना सकता हूँ। अब मैं छः या आठ क्यों नहीं बना रहा, बिकॉज 99 का है ना यार, और नंबर ही लो, अदरवाइज कहाँ बनेगा ही नहीं। तो यहाँ पर मुझसे बोला गया कि ये दो डिजिट तो फिक्स हैं, ये स्टार्टिंग का टू और लास्ट वाला टू, बीच में क्या हो सकता है? अगर बीच में हर जगह वन आता है तो मैं आंसर बता दूं, इसका आंसर फोर आने वाला है। जिन्होंने करा है उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं करा वो देख लें। यहाँ पर अगर मैं वन रखता हूँ तो इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल याद है कि नहीं, सब जगह वन हो गया। मुझे इवन और ऑड प्लेस के डिजिट्स का सम चाहिए, दो सम्स आएंगे फिर उनका डिफरेंस चाहिए। अगर जीरो आता है या इलेवन से डिविजिबल कोई नंबर आता है तो डिविजिबल हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। पता है ये बात। तो देखो two plus one plus two odd place के डिजिट्स हो गए, ठीक है, दो प्लस एक तीन और दो पाँच, और इधर क्या होगा देखो एक प्लस एक दो, पाँच में से दो जाएगा तीन, नहीं बना, नहीं बना ना, जीरो बने या इलेवन बने तो क्यों वेट करना, बेकार, ये नहीं हो सकता। अब अगर यहाँ पर टू नहीं हो सकता, सॉरी वन नहीं हो सकता, तो इधर टू रख के देखो, टू पे कई बार लोग बिना देखे अंधी मार सकते हैं यहाँ पर कि सर वो रिपीट हो रहा सब कुछ कट जाएगा। चेक करो क्या होगा यहाँ पर। तो आप क्या बोलेंगे यहाँ पर कि भाई पहले ऐड किया two plus two plus two कितना हो गया यहाँ पर, सिक्स हो गया, और six minus two plus two even place के जो डिजिट्स हैं फोर, सिक्स माइनस फोर मतलब टू आया, नहीं बना मेरे भाई, ना जीरो बना ना इलेवन से डिविजिबल कोई नंबर बना, सो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर टू भी आंसर नहीं होने वाला। थ्री की बात करें तो भी चेक कर लो यार, थ्री को भी देख लो आप लोग यहाँ पर। थ्री के केस में क्या होगा, यहाँ पर भी थ्री, यहाँ भी थ्री, यहाँ पर भी थ्री। तो अभी देखो two plus three plus two क्या बनेगा यहाँ पर, दो प्लस तीन कितना हो गया, पाँच और दो सात हो गया, सात में से नौ इनका डिफरेंस ले लोगे, सॉरी सात में से छः डिफरेंस लिया क्या हो गया एक, ये भी नहीं बना, तो ऑब्वियस सी बात है चार बन गया। और अगर आप चेक करके देखना चाहें इस चीज़ को तो चार रख के देख लो भाई, ठीक है, चार रख लिया, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो अभी देखो जरा ऑड प्लेस के डिजिट ऐड करो, two plus four plus two क्या बनेगा, चार और दो प्लस दो आठ हो गया। अच्छा इवन प्लेस के digit four plus four eight. अब यार दोनों तरफ से जब एट और एट आ रहा है, ऑड प्लेस पर भी एट सम आ रहा है, इवन प्लेस पर भी एट सम आ रहा है, तो उनका डिफरेंस कितना बनता है, डिफरेंस जीरो बनाना। और अगर डिफरेंस जीरो बन गया तो डिविजिबल है, इलेवन से डिविजिबल कोई नंबर बन जाता तो भी डिविजिबल होता, बट यहाँ पर जीरो ही बनेगा जैसा स्ट्रक्चर दिया है। मैंने आपको पांच डिजिट पे चेक कराया ना, आप इसको तीन डिजिट पे चेक कर सकते हो, सात नौ ग्यारह तेरह कितने भी डिजिट पे चेक कर सकते हो, और मन ना माने ज़्यादा फ्री हो अगर नाइन्टी नाइन पे भी चेक कर सकते हो। क्लियर है बात, समझ गए? तो ऐसी चीज़ों को सस्ते में समझना है एग्जाम पे, मतलब कम टाइम पे समझना है आप लोगों को चीज़ों को, और आंसर निकालना है, आगे बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो अच्छा क्वेश्चन है।
ऐसे क्वेश्चंस में स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज रहते हैं और सारे क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन एग्जाम पे आया है। कह रहे हैं it is given that 2 की पावर 32 प्लस 1 is exactly divisible by a certain number. आपसे बोला गया कि कोई एक सर्टेन नंबर, कोई निश्चित संख्या है, वो जो नंबर है ये 2 की पावर 32 प्लस 1 को डिवाइड कर देती है। चलो ठीक है, अच्छी बात है, क्या है मुझे कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। कह रहे हैं which one of the following is also definitely divisible by the same number. तो जिस नंबर ने 2 की पावर 32 प्लस 1 को डिवाइड किया था उससे डिविजिबल कौन सा नंबर डेफिनेटली होगा, और ये आपके पास ऑप्शंस दिए गए हैं। ऑप्शंस को चेक करते समय एक बात समझो जरा कि जो नंबर ऑप्शंस में दिए हैं उसमें जो भी सही आंसर होगा वो उस पर्टिकुलर नंबर जो हमेशा डिवीजर है, भाजक है जो हमेशा, उसका एक मल्टीपल होना चाहिए। अब क्योंकि वो नंबर ही नहीं पता अपने को जिससे डिवाइड करना, तो वो नंबर ही नहीं पता, डिवीजर ही गायब है यार, यहाँ पे इंफॉर्मेशन ही नहीं है। अब पहली लाइन पे दिया गया ना दूसरी लाइन पे दिया गया वही, और उसको पूछा भी नहीं गया। जब वो पता ही नहीं है तो उससे तो आप इनमें से किसी ऑप्शन को रिलेट कर ही नहीं सकते। रिलेट कहाँ से कर सकते हो? इससे, ठीक है, जो भी आंसर निकलेगा यहीं से निकलेगा। ये बात क्लियर है कि लिंक कहाँ से मिलने वाला है। यहाँ पर डिवीजर से कुछ नहीं कर सकते बिकॉज टोटली अननोन है वो। अच्छा, अब जरा इनको ध्यान से देखो। जब कभी मैं यहाँ देखता हूँ ना तो छोटे वाले को तो ऐसे ही छोड़ दिया जाता है बिकॉज कोई कनेक्शन ही नहीं बन रहा। मुझे उम्मीद सबसे ज़्यादा पहले ऑप्शन से है, फिर बाकियों से उम्मीद नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है अभी आप समझ जाओगे, बिकॉज थोड़ा सा यार एग्जाम में क्वेश्चंस करते करते आपको थोड़ा सा सेंस समझ में आने लगता है। जो चीज़ें अपने को पता है अभी तक उन्हीं से आंसर अपना मिल जाएगा। जैसे 2 की पावर 96 प्लस 1 है, इसको जरा लिखो, और मैं कहता हूँ इसको थोड़ा सा मैं ब्रेक कर रहा हूँ और बताना सही कर रहा हूँ कि नहीं। 2 की पावर 96 को मैं लिखता हूँ 32 का क्यूब, और ऐसा नहीं कि कुछ भी ब्रेक करने लग जाओ यार, आपने जब चीज़ें दिखेंगी ना सामने, आपने फॉर्मूले पढ़े होंगे, आपने उस टाइप के क्वेश्चन करे होंगे तो भी आ जाएगा। क्वेश्चन पहली बार आपके सामने आया, आप कर सकते हो। प्लस 1 क्यूब, क्यों? मुझे 32 से 96 का रिलेशन दिखा और मैंने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है पिछले पता नहीं कितने बार मैं आपको बता चुका हूँ, A cube plus B cube. क्या होता है formula A cube plus B cube का? A plus B, A square minus A B plus B square. बहुत से लोगों को नहीं याद होगा ना बेटा, रट्टा मार लो, A cube plus B cube, A plus B A square minus A B plus B square दूसरे ब्रैकेट के अंदर। तो ए प्लस बी क्या आएगा? 2 की पावर 32 प्लस 1, ए स्क्वायर तो पहले वैल्यू का स्क्वायर 2 की पावर 32 का स्क्वायर, ये 2 की पावर 64 बन जाएगा, प्लस ए बी तो ये ऑब्वियस सी बात है 1 से मल्टीप्लाई होकर 2 की पावर 32 ही रहेगा, प्लस बी स्क्वायर तो ये 1 रहेगा। और अगर ऐसा हो गया तो देखो अब इस पार्ट पे बनते हैं दो चीज़ें, एक तो ये पार्ट बना और दूसरा ये पार्ट बना। अब ये जो पार्ट है ये आपको दिखा कि ये तो वही है ना सर जो पहले डिवाइड हो रहा था, जो पहले डिवाइड होने वाले नंबर है तो वही है। तो भाई अगर वो यहाँ इंक्लूड हो गया तो ऑब्वियस सी बात है डिवीजर इसको तो डिवाइड कर देगा, और ऑब्वियस सी बात है कोई एक ही ऑप्शन सही होगा तो ये अगर सेटिस्फाई कर गया तो यहाँ पर सही होने ही वाला था, ठीक है। अच्छा, इसकी मैं कोई गारंटी नहीं ले सकता क्योंकि ये क्या है, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बनेंगी और वैसी चीज़ें यहाँ पे हैं भी नहीं। तो जब मुझे आंसर यहाँ दिख गया तो मैं डायरेक्टली उसको आंसर मारूंगा और आगे बढ़ूंगा। क्लियर है बात? बाकी चीज़ों को आप चाहो तो चेक कर सकते हो, दिमाग लगाते रहना, कुछ भी नहीं मिलेगा। ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो ऐसी चीज़ों को थोड़ा समझना, और यहाँ पर ना कभी भी एग्जाम पे अड़ के मत बैठे ना, नहीं हम चेक करने वाले हैं, चेक करने वाले हैं, उतना चेक करोगे तो फिर एग्जाम में सिलेक्शन नहीं ले पाओगे। थोड़ा स्मार्टली वर्क करना है आप लोगों को, ठीक है। जितना चेक करना है अभी घर जाके कर लेना, एग्जाम पे कभी ऐसा रिस्क मत लेना। एग्जाम पे चीज़ें बहुत ही अच्छे से बैलेंस करी जाती हैं, जो बैलेंस नहीं है बहुत ही अजीब है, छोड़ने वाली चीज़ें हैं यार। जरूरी थोड़ी ना एग्जाम पे सौ के सौ करके आओ, निन्यानवे भी कराए ना सिलेक्शन ले लोगे। मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और प्री के मेंस के अंदर इतना लाना बहुत है, 99 क्वेश्चन सही करना बहुत है, ठीक है। तो भाई कोशिश करो 100 की, बट अगर आप इस पे जिद पे आगे की करना ही है तो मैं बताऊं आपके अंदर कैपेसिटी होगी 100 क्वेश्चन करने की, बट ये आगे वाला एक हट जाएगा। कितने करके आओगे, इतना ही करके आओगे, इतने, ठीक है। ये नहीं करना कभी भी अपने को। तो चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर दो। थोड़ा आपको खुद से करने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। मैक्सिमम चीज़ें आपको बताऊंगा, हिंट में दे देता हूँ, पढ़ो जरा। द ग्रेटेस्ट होल नंबर, वो बड़े से बड़ा होल नंबर बताएं, बाय विच द एक्सप्रेशन, ये एक्सप्रेशन दिया लंबा चौड़ा, it is divisible by every natural number n, जिसके थ्रू ये जो एक्सप्रेशन है सभी नेचुरल नंबर एन के थ्रू डिवाइड हो जाए। नेचुरल नंबर समझते हो, प्राकृतिक संख्याएं वन से स्टार्ट होंगी, जीरो इंक्लूड नहीं होगा। तो अब एन की कुछ ना कुछ वैल्यूज भी होंगी यहाँ पर। कहते हैं एन की सारी वैल्यू से डिवाइड होना चाहिए, तो वो एक्सप्रेशन आपके सामने है, जिससे डिवाइड हो जाए एन की हर वैल्यू रखने पर वो नंबर क्या होगा। डिवीजर पूछा गया फिर से, एक्सप्रेशन जरा लिखो, एन की power four, six n cube, eleven n square plus six n plus twenty four. भाई वैल्यूज तो रखोगे ही, तो जरा एन की वैल्यू वन रखो, देखो क्या होगा। पावर फोर करोगे वन रहेगा, सिक्स एन क्यूब की पावर तो एन की क्यूब करने पर भी वन, इलेवन एन स्क्वायर तो एन स्क्वायर करने पर भी वन, प्लस सिक्स एन उसकी जगह भी वन और प्लस ट्वेंटी फोर। अच्छा इधर देखो जरा ये क्या बनता है, ग्यारह छः छः बारह है ना, ये कितना बनेगा, चौबीस ये बन जाएगा और प्लस चौबीस ये बन जाएगा। इतना पार्ट चौबीस हो गया ना, चौबीस पहले से था, तो ये ओवरऑल कितना बना है यहाँ पर, फोर्टी एट बना, ठीक है, फोर्टी एट बना। चलो ठीक, यहाँ पर तो फोर्टी एट ही बना। अब देखना जरा यहाँ पर, ये आपने एन इक्वल्स वन के लिए रखा, किसी के दिमाग में आ रहा होगा सर फोर्टी एट मार दें या ट्वेल्व मार दें या ट्वेंटी फोर या सिक्स, तो डाउट है ना, तो एन की वैल्यू जरा यहाँ पर दो रख के देखो, ठीक है, एन की वैल्यू दो रखो। जैसे ही करोगे एन की पावर फोर, तो टू की पावर फोर कितना होता है, सिक्सटीन हो जाएगा, प्लस सिक्स एन क्यूब की जगह क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है, और इलेवन एन स्क्वायर की जगह कितना हो जाएगा, four plus six into n की जगह कितना हो जाएगा, टू प्लस ट्वेंटी फोर। अब जरा एक काम करो, यहाँ से मैं थोड़ी चीज़ें आपके लिए छोड़ूंगा, ठीक है, इसको जरा ऐड करके देख लो कि रिजल्ट क्या आने वाला है, ठीक है। अब ऐड तो कर ही लोगे यार, ये सोलह है, ये कितना है अड़तालीस हो गया, ये कितना बन गया चवालीस बन गया, ये कितना हो गया बारह, और ये कितना हो गया चौबीस, ठीक है। अब भाई मेरे थोड़ा इस चीज़ को कर लेना और देखना किससे डिविजिबिलिटी बन पाती है, ठीक, जिससे डिविजिबिलिटी बन पाए वो मुझे आंसर कमेंट कर देना, हालांकि देख लेना, ठीक है, आंसर कमेंट कर देना आप किससे डिविजिबिलिटी बन पाती है। और अगर डाउट बने तो आगे थ्री फोर फाइव सिक्स इनको रख के देख लीजिएगा कि भाई कहाँ कहाँ डिविजिबिलिटी बन पा रही है। क्या बात क्लियर है? आगे बढ़ जाएं, चलो अब भाई इस क्वेश्चन को देखो, ये आपको लो निकालना है इसका आंसर। कह रहे हैं फाइंड द लार्जेस्ट नंबर, बड़ी से बड़ी संख्या बताएं, which exactly divides the form, जो इस फॉर्म को हमेशा डिवाइड करे, where n is a natural number, n natural number चाहिए और जो नंबर है नेचुरल वो ग्रेटर देन टू होनी चाहिए, दो से बड़ी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखो ये चीज़ आपको चाहिए, एन क्यूब माइनस एन और इधर दूसरे ब्रैकेट में एन माइनस टू। क्या होगा आंसर यहाँ पर? Six, twelve, twenty four, forty eight, answer क्या होगा? लास्ट वाले पे सही बताया था मैंने, हाँ ठीक है। आंसर क्या होगा भाई यहाँ पर देख लो जल्दी से, लास्ट वाला आप लोग को चेक करिएगा, मैं इसका आंसर हटा दे रहा हूँ यहाँ से यार, बाद में कहीं कुछ और निकाला है तो मुझे डांटो तुम लोग, हटाओ, अपने आप चेक करके बताना, ठीक है। वैसे आंसर वही है। यहाँ पर क्या होगा, वैल्यू रखनी है, वैल्यू रखने से पहले देखो एक बार तो कई लोग इस पे ऐसे वैल्यू रख सकते हैं, नहीं बदलोगे, बदल जाया करो यार टाइम पे। दूसरे कुछ लोग इस पे ये कर सकते हैं, एन कॉमन ले लेंगे, तो इससे क्या होता है कई बार ना कि रिजल्ट थोड़ा जल्दी दिख जाता है, लेंदी लगता है कि यहाँ लेंदी हो रहा है, बट लेंदी नहीं करता ये, रिजल्ट थोड़ा जल्दी दिख जाता है। बाकी आप जिसके साथ कंफर्टेबल हो आप उसके साथ कर सकते हैं, ये मत कहना कि सर पहले आपने कहा था कि रखने की नीड है अभी करो मत रखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा यार, इसके साथ आप कंफर्टेबल हो ना वो चीज़ सही है, ठीक है। अब यहाँ पर जब वैल्यूज़ रखोगे तो अगर मैं यहाँ पर रखता हूँ एन की वैल्यू कितना, दो से बड़ा रखना है, तीन रखता हूँ, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ थ्री, थ्री प्लस वन कितना फोर, थ्री माइनस वन टू और थ्री माइनस टू कितना होगा वन। देखो यहाँ क्या बना, चार से तीन बारह और ये दो चौबीस, तो ऑब्वियस सी बात है यार जब चौबीस ही यहाँ पर देखा तो चलो कुछ भी बन सकता है। एन की वैल्यू फोर रख के देख लो क्या दिखा यहाँ पर, एन यहाँ पे रख रहा हूँ मैं इस जगह पर, ठीक है ना, फोर, फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव, फोर माइनस वन कितना हो जाएगा थ्री, और फोर माइनस टू कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। देखो अभी भी यहाँ पर क्या कॉमन दिखा, दिख गया, दिख गया ना ट्वेंटी फोर दिखा। तो मैं तो कह रहा हूँ आंसर है ट्वेंटी फोर होने वाला है, आप लोग चेक करेंगे। आप चाहो तो n equals five six seven eight इन सबको रख रख कर चेक करके देख सकते हो कि आपके रिजल्ट्स क्या बन रहे हैं, ठीक है। तो आई थिंक यहाँ पर भी चीज़ समझ में आई होगी, और जो ये डिफरेंट टाइप के थोड़े क्वेश्चंस थे यहाँ पर आपकी थोड़ी अप्रोच क्लियर हुई होगी कि भाई एग्जाम पे क्वेश्चंस करने कैसे हैं, ठीक है। और जैसे जैसे क्वेश्चंस करते जाओगे वैसे वैसे नए कॉन्सेप्ट्स माइंड पे आते जाएंगे और आप चीज़ों को थोड़ा सही से कर पाओगे, ठीक है। अब टाइम बिल्कुल कम बचा हुआ है और इसके तुरंत साथ मुझे इसको अपलोड करना स्टार्ट करना है, तो बस कुछ नहीं करना यार, आप लोग को करना है केवल प्रैक्टिस। और मैं उम्मीद ये करता हूँ कि मैं अगला टॉपिक कुछ नया स्टार्ट करूँ, एलसीएम एंड एचसीएफ। अभी पिछली स्लाइड का ही लिखा हुआ था, सब बर्बाद हो गया था, है ना। तो चलो अब देखेंगे, फिर से बनानी पड़ेंगी चीज़ें, क्या करना है। चलो ये तो हो गया आज का वीडियो, ठीक है। तो बस इतना ही कर है यार, बाकी सब्सक्राइब करो चैनल को और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन क्लिक कर लेना। सारे के सारे ग्रुप्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिए हैं, फॉलो कर लो। मेरा भी सारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स आपको दिए हैं, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लो, ताकि मैं जब भी नोटिफिकेशन डालूँ तुरंत वीडियो के पहले मैं नोटिफिकेशन डाल देता हूँ, आपको मिल जाएगा। और बस आज के लिए इतना ही, मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पर। बाय। बस बस खत्म हो गया भाई, जा सकते हो आप लोग, है ना।